अब पोलिनोमियल और कुपिक पोलिनोमियल यानि की सेटिंड चेप्टर में 2.4 की ये प्रोब्लम लेगे ये हमारे पास कुपिक पोलिनोमियल है 2x3 प्लस x2 प्लस 5x प्लस ने 2 आप में इसमें आप बताना है कि 1 by 2, 1 and minus 2 are the zeros of given पोलिनोमियल और नो, तो सबसे चले हम पोलिनोमियल लिखेंगे और x की चले रखेंगे 1 by 2, 2 into 1 by 2 का Q प्लस में 1 by 2 का स्केर, minus 5 into 1 by 2, प्लस में 2 तो यहां से हमें सोन करके देखा, ये हो यह हमारा equal to 0 Similarly, अब हम रखेंगे x की value 1, तो 1 रखने पर भी हमारी पास result के आगे 0 फिर हम रखेंगे minus 2, 2 into minus 2 का Q, प्लस में minus 2 का स्केर, minus 5 minus 2, प्लस में 2 अब minus 2 का क्यो करने पर minus 8, minus 2 का स्केर करने पर plus का 4, minus minus से multiply करने प्लस का 10, प्लस में 2 and result equal to 0, therefore we can say 1 by 2, 1 and minus 2 are the 0s of given polynomial अब में चट करना है, 1 by 2 यह हमारा है alpha, 1 यह हमारा beta और minus 2 यह हमारा gamma अब हमारे पास alpha plus beta plus gamma, अब हमें तीनों का add करेंगे, तो हमारा result आया minus 1 by 2 और हमारा formula क्या है, minus b by a, अब यहाँ पर polynomial में हमें देखना है कि a किसे करते हैं, b किसे करते हैं, c किसे करते हैं the coefficient of xq कार्ण a, coefficient of x square कार्ण b, coefficient of x कार्ण c, and constant term कार्ण b तो यहाँ से आगा हमारे minus b by a, यानिकि b की value 1 और a की value 2, minus अपनी तरफ से लगाना है तो यह result भी 1 by minus 1 by 2 है, और यहाँ से भी minus 1 by 2 है, तो यह equal होगे, यह हमने prove कर लिया same इसी तरह से, alpha beta, beta gamma और gamma alpha, इसको हम multiply करके, add करके देखेंगे तो result आता है, minus 5 by 2, और हम formula के अनुसाद देखें, तो c by a, c की value यहाँ पर minus 5 है, a की value यहाँ पर minus 2 है, तो यहाँ से भी हमारे पास आगया minus 5 by 2, और यहाँ से भी आगया हमारे पास minus 5 by 2, अब हम देखेंगे third, alpha, beta, gamma, इन तिनों का हम product निकालेंगे, इन तिनों का product निकालने से हमारे पास आगया minus 1, और हमारा formula होता है, minus b by a, b की value हमारे पास 2 है, a की value 2 है, minus का sign अपनी तरफ से है, तो यहाँ देगा हमारा minus 1, तो इस परकार से हमारा टेली हो गया, यह हमारा verify करने का तरीका है, अब हमारा अगला question, you have given alpha plus beta plus gamma is equal to 2, alpha, beta, beta, gamma, and gamma, alpha minus 7, and alpha, beta, gamma is equal to minus 40, हम अब फिर से formula apply करेंगे, alpha plus beta plus gamma equal to minus b by a, और यह हमारे पास दिया होए, 2, to do by 1, तो यहाँ से b की value आजाएगी minus 2, और a की value आजाएगी 1, second, alpha, beta, plus में beta, gamma, plus में gamma, alpha, equal to c by a, minus 7 by 1, तो c by 1, a की value 1 लग दी, तो यहाँ से c की value आजाएगी minus 7, इसी तरह से alpha, beta, gamma, हमारा उत्या माइनस b by a, और यह दिया होए, हमारे को minus 14, और minus से minus कर जाएगा, तो d की value आजेगी 40, ना, क्यूभी polynomial, a x q plus b x square, plus में c x, plus में d, a की value रखेंगे हम, 1, b की value रखेंगे हम, minus 2, c की value रखेंगे हम, minus 7, और d की value रखेंगे हम, minus 40, और बाहर भी रखेंगे k, it means, केवल यही polynomial नहीं आएगे, आप k की value चेंजी करते जाएगे, तो इसी तरह के कई polynomial बन सकते हैं, यह हमारा cubic polynomial निकालने का formula है, और यहाँ फ़र आपको sum दे रखागा, alpha, beta, gamma में उससे आपने verify किया, तो यह exercise आपने 2.4 in formula पर based करनी है, register पर, that's all.